Welcome back to ProBullz, this is Sagar. दोस्तों हमारी Exness सीरीज का थर्ड वीडियो है। लास्ट वीडियो में हम बात की थी कि Exness में फंड्स डिपॉजिट कैसे करना है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Exness से फंड्स विड्रॉ कैसे कर रहे हैं, ऑफलाइन बैंक अकाउंट से कैसे विड्रॉ करना है, ऑनलाइन बैंक अकाउंट से कैसे विड्रॉ करना है, या फिर Crypto में यानी USDT से फंड्स विड्रॉल कैसे करना है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। So let's start the video. दोस्तों Exness का अकाउंट लॉगिन करने के बाद हमारे सामने ऐसा पेज ओपन होता है। अभी हमें withdrawal करना है तो ऊपर में विड्रॉ का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पर पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर लेनी है, किस मेथड से आपको पेमेंट विड्रॉ करना है। अगर आपको बैंक अकाउंट में withdrawal लेना है तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, ऑफलाइन बैंक ट्रांसफर और ऑनलाइन बैंक टू। दोस्तों ये दोनों भी ऑप्शंस सेम है, आपको यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल्स देनी होगी और उस अकाउंट में आपका पैसा आ जाएगा। डिफरेंस है सिर्फ लिमिट का। अगर आप ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर से विड्रॉ करते हो तो आप वन USD से लेकर 9000 USD तक आप विड्रॉ कर सकते हो। अगर आप ऑनलाइन बैंक टू से विड्रॉ करते हो तो आप 15 USD से लेकर 5500 USD तक विड्रॉ कर सकते हो। तो दोनों भी ऑप्शंस रिकमेंडेड हैं, आप अपने हिसाब से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हो। तो सपोज मैं ऑनलाइन बैंक टू का ऑप्शन चूज करता हूँ। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर अमाउंट एंटर करनी कि कितने अमाउंट आपको विड्रॉ करने हैं। तो सपोज मुझे 50 USD withdraw करने हैं तो मैं यहाँ पर 50 एंटर करता हूँ। नीचे आपको शो होता है कि अगर आप 50 USD withdraw कर रहे हो तो आपके अकाउंट में 4116 रुपीज आपके बैंक अकाउंट में आएंगे। नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पर withdrawal डिटेल्स एक बार चेक कर लेनी है। बैंक अकाउंट से हम withdrawal ले रहे हैं हमारे MT5 के अकाउंट से 15 USD, यहाँ पर हमें कोई भी कमीशन नहीं लग रहा है और कन्वर्जन रेट है 1 USD is equal to 82.32 rupees, जो लाइव रेट के हिसाब से होता है। तो इस हिसाब से हमारे अकाउंट में 4170 रुपीज आएंगे। तो सारी डिटेल्स चेक करके नीचे कंफर्म पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज पे आपके ईमेल एड्रेस पर एक वेरिफिकेशन कोड आएगा 6 डिजिट का, वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और कंफर्म पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पर अपनी बैंक डिटेल्स एंटर करनी है। बैंक नेम आपको सिलेक्ट कर लेना है, IFSC कोड आपको एंटर करना है, अकाउंट नंबर एंटर करना है और, और अकाउंट नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है। लेकिन दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, जिस नेम से आपका Exness का अकाउंट है उसी नेम से आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए, तभी ये withdrawal होगा। सारी डिटेल्स एंटर करके कंफर्म पर क्लिक कर देंगे तो आपकी पेमेंट रिक्वेस्ट प्रोसेस हो जाएंगी और विद इन 24 आवर्स आपके बैंक अकाउंट में withdrawal आ जाएंगे। और अगर बैंकिंग हॉलीडेज वगैरह हैं तो मैक्सिमम 3 डेज भी लग सकते हैं। तो इस तरीके से आप बैंक अकाउंट में withdrawal ले सकते हो। लेकिन दोस्तों कभी-कभी फॉरेक्स ब्रोकर के साथ बैंकिंग के इश्यूज होते हैं तो उस टाइम पे आप Crypto में withdrawal ले सकते हो। तो वो कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हमें विड्रॉ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पर पेमेंट मेथड सिलेक्ट कर लेनी। तो सपोज मैं यहाँ पर टेथर ऑप्शन चूज कर रहा हूँ USDT। इसकी यहाँ पर आपको लिमिट मिल जाती है 100 USD से लेकर 10 लाख USD तक आप यहाँ पर withdrawal कर सकते हो।
तो टेथर सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पेज पे आपको यहाँ पर अपना USDT का एड्रेस एंटर कर देना है। जिस भी वैलेट में आपको विड्रॉल लेना है उस वैलेट में USDT का ERC20 का एड्रेस आपको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। नीचे आपको अमाउंट एंटर करने की आपको कितने USD withdraw करने हैं, तो सपोज मैं 100 USD withdraw करता हूं तो यहाँ पर 100 एंटर कर देता हूं और नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद विद इन एन आवर आपके USDT wallet में USDT आ जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप Crypto में भी विड्रॉल ले सकते हो।
तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो या इस वीडियो से आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है तो आप इसे लाइक करिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए। और Exness सीरीज के बाकी वीडियोस भी आप जरूर देखिए, उनसे भी आपको हेल्प मिलेगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe and hit the bell icon. In this words signing out, Sagar.